नमस्ते इस वीडियो की माध्यम से आज आपको मैं ले चलती हूँ उत्राखंड की संस्कृति के और ये हैं सातो आर्ठो का त्योहार जो कुमाओं सेत्र में अधिकतर मनाये जाता है तीन से चार दिनों तक चलने वाला या त्योहार पंचीमी भादो मास की पंचीमी से सुरू हो जाता है और उस दिन भिगाए जाते हैं बिरुडे यानि एक मतर का ही एक हिस्सा है और छोटे-छोटे दाने होते हैं इसे धूल नगाणों के साथ घर लेके आया जाता है और उनकी पूजा अरातना की जाती है कथा ये है कि माता पार्वती महेस यानि सीवजी से नाराज अपने माई के आती हैं तो उस खुसी में माई के आने की तो हर किसी को खुसी होती है तो उस खुसी में उनके माई के वाले जोड़ता तरीके से उनका स्वागत करते हैं तो यहां पर सत्यमी की दिन इस तरह साम को माता पार्वती की पूजा होती है उनके आगमन में खुसिया म बनाने के लिए यहां पर महेश को भी इसी तरह घास से पांच प्रकार की घास से बनाया जाता है तो यहां पर विशेश कर हो रही है माता पार्वती और सिव जी की पूजा तो यहां पर माता पार्वती को कहा जाता है गौरा दीदी और सिव जी को कहा जाता है महेश भीना या इसमें ब्रत रखा जाता है, जो इस पूजा में विसेश कर जड़ता है भगवान को, वो है ये बिरुडे, तो ये बिरुडे मैंने भी बिगो के रखे हुए थे, और मैं इनको बना रही हूँ, ये पूजा के लिए तो नहीं है अभी, क्योंकि मैं तो बाहर रखी हूँ, तो मैं सिर्फ अपने खाने के लिए बना रही हूँ, इसलůए इसमें प्याज मैं डाल रही हूँ नहीं, तो इसमें दिल्कुल प्याज नहीं परता, तो कि भगवान को चलते हैं, तो उसके बाद घर बर बनाए जाते हैं, साम को परसाथ के रूप में तो इसलिए इसमें प्यास लहसुन कुछ भी नहीं करता घरों में और हम तो बाहर हैं तो अभी हम बना सकते हैं तो यहाँ पर मैंने लहसुन प्यास सब कुछ एक पान डाल लिया था यहां पर बिरोडे भी डाल के हली भावदर, इसको फोल दालके हम भूल दैंगे और давно बूलाख जाए juicypat putting the jam यहां पर फोली पैनी को आप लेड से लगार के लिए शिति लगाने के लिए आप यहे तो इसमेए सिति है अच्छा हो Tori तो यहां पर मेरे बिरूड़े बनके तयार हो गए थे तो यहां पर मेरे बिरूड़े हैं जो इस तरह से तयार होते हैं